Hello students, welcome to Adroit Competitive Classes. Adroit Competitive Classes पे आपका स्वागत है भाई, ठीक है। और आज हम हमारे नए चैप्टर के साथ मिले हैं। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि यूट्यूब यूट्यूब पे हमारा एक बिल्कुल फ्री बैच चल रहा है। जैसे कि आप सबको पता है, जो बच्चे अभी नए हैं, जुड़े हैं, उनको नहीं पता होगा, लेकिन जो बच्चे पुराने हमसे जुड़े हुए हैं, काफ़ी टाइम उनको हमसे पढ़ते हो गया है, उनको पता होगा कि हमारे यूट्यूब पे एक फ्री बैच चल रहा है। और फ्री बैच क्या है? SSC GD mission safalta batch का नाम है, ठीक है भाई, जो हमारे Adroit Competitive Classes नाम के चैनल पे है हमारा, ठीक है, जिसमें सारे टीचर्स, हम पांचों टीचर्स आप लोगों के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी हमारे साथ बहुत बहुत मेहनत कर रहे होंगे, ठीक है भाई। सुबह हमारी क्लासेस यूट्यूब पे डेली रूटीन से शुरू हो जाती है और मेरी क्लास का टाइमिंग आपका ग्यारह से बारह रहता है, तो डेली ग्यारह बजे आप लोग उपस्थित हो सकते हो, ठीक है भाई। डेली डेली ग्यारह बजे आपको साइंस की क्लास मिलेगी, ठीक है भाई। और आज हमारी साइंस का कौन सा डे है? आज हमारी साइंस का है डे ट्वेंटी। हम सिक्सटी डे का एक टारगेट लेके चल रहे हैं। इस सिक्सटी डेज़ में हम आपको क्या कराएंगे? इस सिक्सटी डेज़ में मैं आपको साइंस का पूरा सिलेबस कराऊंगी। साइंस में आपके तीन पोर्शन हैं, जैसा कि आपको पता है कि फिजिक्स है, केमिस्ट्री है और आपका बायो है। तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो बायो से बनते हैं, इसलिए सबसे पहले मैंने आपके लिए बायो शुरू किया है। अब जो लास्ट क्लास है वो हमने नर्वस सिस्टम पे ख़त्म की थी। हमारा नर्वस सिस्टम ख़त्म हो गया है और आज हम एक फ्रेश टॉपिक की शुरुआत कर रहे हैं। और फ्रेश टॉपिक क्या है? Skeletal system. Skeletal system. तो आज देखो, ध्यान से सुनो बच्चों, आज क्या रहेगा? आज मैं आपको Skeletal System पढ़ाऊंगी। Skeletal System को क्या कहते हैं हिंदी में? Skeletal System को हिंदी में कहते हैं कंकाल तंत्र। Skeletal System को हिंदी में क्या कहते हैं? कंकाल तंत्र कहते हैं। मैं आपको आज क्लास में आपकी पूरी दो सौ छह की दो सौ छह हड्डियां गिनवा के तभी जाऊंगी। और आपको एक काम करना है कि जैसे ही आपकी क्लास ख़त्म हो, अपने पास किसी को बिठाओ और उसको उसकी सारी हड्डियां गिनवा दो, ठीक है। आपको सारी हड्डी अपनी याद हो जाएगी। क्लियर है ना भाई? क्लियर है। अब देखो Skeletal System की बात करते हैं। Skeletal System क्या है? हमारी बॉडी का ऐसा कोई भी भाग जो जिसमें जान नहीं है, मतलब जान तो उसमें है, ऐसा नहीं है कि उसमें जान नहीं है, बट हमारी बॉडी का जो मोटा मोटा एक हार्ड कवरिंग जो हमारी बॉडी का एक ढांचा तैयार करती है, वो हमारी बॉडी का क्या होता है? कंकाल तंत्र होता है, Skeletal System होता है, ठीक है भाई। अब देखो, अगर किसी भी जीव को देखा जाए तो उसके अन, उसके पास दो तरीके के स्केलेटन होते हैं। दो तरीके के कौन कौन से होते हैं? एक होता है एक्सोस्केलेटन और एक होता है एंडोस्केलेटन। अगर किसी भी जीव को देखें तो उसके पास दो तरीके के स्केलेटन होते हैं, एक होता है एक्सोस्केलेटन, एक होता है एंडोस्केलेटन। एक्सोस्केलेटन होता है आपका बाहरी कंकाल तंत्र। इसको हिंदी में क्या कहेंगे? इसको हिंदी में कहेंगे बाहरी कंकाल तंत्र।
बाहरी कंकाल तंत्र, यानी कि ऐसा कंकाल जो हमारी बॉडी से हमें बाहर दिखाई दे रहा है, बाहरी कंकाल तंत्र। और एंडोस्केलेटन का मतलब क्या है? एंडोस्केलेटन का मतलब है आपका अंतः कंकाल तंत्र, या फिर इसको एक नाम से और जाना जा सकता है आंतरिक कंकाल तंत्र, आंतरिक कंकाल तंत्र। अब दोनों में हम डिफरेंस देखते हैं, दोनों में हम डिफरेंस देखते हैं। देखो दोनों में क्या डिफरेंस है कि जो एक्सोस्केलेटन है वो किस में होता है? आउटर बॉडी में होता है। तो आउटर बॉडी में अगर आप लोग ध्यान से अपनी बॉडी को देखोगे तो आपकी बॉडी में आपको एक्सोस्केलेटन के नाम पे क्या मिलेगा? आपको मिलेंगे आपके बाल, आपके हेयर्स, आपके बाल यानी कि आपके हेयर्स, और आपको क्या मिलेंगे? आपको मिलेंगे नेल्स। आपको क्या मिलेंगे? आपके नेल्स मिलेंगे और आपके बाल मिलेंगे। और एक एग्जाम्पल मैंने और नीचे लिखवाया है कि शेल ऑफ टॉर्टोइज और स्नेल, यानी कि जो आपका आ, जो होता है कछुआ, कछुए के ऊपर शेल होता है पूरा, उसका एक कवरिंग होती है जिसके अंदर कछुआ घुस के रहता है अपना, ठीक है। कोई भी जानवर जीव आ जाता है जिससे उसको खतरा लगता है तो वो अपने शेल के अंदर चला जाता है, उसको अपने घर के तरीके से इस्तेमाल करता है। तो जो टॉर्टोइज का शेल होता है वो क्या होता है? टॉर्टोइज का शेल क्या होता है? एक्सोस्केलेटन होता है। और उसी तरीके से आपने क्या देखा होगा, आपने ना एक स्नेल देखा होगा। स्नेल कैसा होता है? देखो स्नेल को हिंदी में क्या कहते हैं? घोंगा। देखो ऐसे करके कुछ एक स्ट्रक्चर होता है, ऐसे करके कुछ एक स्ट्रक्चर होता है, और ये, ये जो कवरिंग होती है इसमें से ये स्नेल ऐसे करके ऐसे करके ऐसे बाहर निकलता है। तो ये देखो ये ऐसा करके कभी कोई जीव आपने देखा होगा, ये, ये जीव क्या होता है? ये जीव होता है स्नेल। तो स्नेल के पास भी क्या होता है? स्नेल के पास भी एक आउटर कवरिंग होती है, ये वाली, ये इसकी आउटर कवरिंग है। और ऐसी आउटर कवरिंग वाले जितने भी आपके क्या होते हैं, आपके एनिमल होते हैं, वो सबके पास क्या होता है? उन सबके पास होता है एक्सोस्केलेटन। उन सबके पास क्या होता है? एक्सोस्केलेटन। इसके बाद मैंने यहाँ पे नोट करके एक चीज लिखवाई है, ये इसका क्या हो गया, यहाँ पे लिख देती हूँ, ये इसका हो गया एक्सोस्केलेटन, ये इसका क्या हो गया? एक्सोस्केलेटल, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैं एक चीज नोट करके लिखी है, मैंने नोट करके क्या लिखी है कि amphibians do not have exoskeleton, यानी कि जो आपके होते हैं उभयचर, क्या होते हैं? जो आपके उभयचर होते हैं, उभयचर, उभयचर के पास, उभयचर के पास बाहरी कंकाल तंत्र नहीं होता, उभयचर के पास बाहरी कंकाल तंत्र नहीं होता। अब उभयचर का मतलब क्या है? बाहरी कंकाल नहीं होता। अब उभयचर का मतलब क्या है? ऐसे जीव जो लैंड में भी रहते हैं और जो पानी में भी रहते हैं, वाटर में भी रहते हैं, उन जीवों को क्या कहते हैं? एम्फीबियंस कहते हैं, उभयचर कहते हैं। अब देखो मैंने एक उभयचर का यहाँ पे फोटो लगवाया है and that is frog. Frog आपको पता है कि फ्रोग ज़मीन पे भी रहता है और फ्रोग तो पानी में भी रहता है, आपने बहुत देखा होगा और आपने बहुत ध्यान से देखा होगा कि फ्रोग की जो बॉडी होती है उस पर बाल नहीं होते।
फ्रॉग पे क्या होता है, फ्रॉग की बॉडी पे बाल नहीं होते, बिल्कुल भी नहीं होते। और फ्रॉग की फिंगर्स देखना आप, हाथ पैर उसके देखना, उसके जो फिंगर्स होती हैं, फ्रॉग की जो फिंगर्स होती हैं उन पे नेल्स भी नहीं होते, उन पे नेल्स भी नहीं होते, उन पे नेल्स भी नहीं होते। ध्यान से सुनने और समझने वाली ये बात है, ठीक है, कि जो एम्फीबियंस होते हैं उन पे बाह्य कंकाल नहीं होता है, उन पे ना तो बाल होते हैं और ना ही नाखून होते हैं, ठीक है, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। अब दूसरा देखो, दूसरा है एंडोस्केलेटन सिस्टम। अब एंडो तो ये हमारा अंदर वाला कंकाल तंत्र है, हमारा कौन से वाला कंकाल, ये वाला, ये देखो, ये हमारा क्या है, ये हमारा है एंडोस्केलेटन। अभी अगर कोई हम में से मांस निकाल ले और हमारा अंदर अंदर का स्केलेटन बचे तो ये हमारा एंडोस्केलेटन, मतलब हम कुछ ऐसे दिखने वाले हैं, ये महाशय बैठे हैं, ये एंडोस्केलेटन वाले हैं, ठीक है। तो इसको क्या कहेंगे, इसको कहेंगे एंडोस्केलेटन, ठीक है। तो एंडोस्केलेटन क्या है, इनर स्केलेटन है, हमारी बॉडी के बिल्कुल अंदर पाया जाएगा। अब एंडोस्केलेटन के तो एग्जाम्पल क्या ही लिखवाने थे, एंडोस्केलेटन तो सबके अंदर होता है, रेप्टाइल्स के अंदर होता है, मैमल्स के अंदर होता है, सबके अंदर होता है, ईटीसी सबके अंदर होता है। तो एंडोस्केलेटन सबके अंदर पाया जाता है, सबके अंदर पाया जाता है। क्लियर है भाई। अब यहाँ पे दो पॉइंट समझने वाले हैं। अब यहाँ पे दो पॉइंट क्या समझने वाले हैं कि जो एंडोस्केलेटन है वो दो चीजों से मिलके बना होता है। जो एंडोस्केलेटन है उसके दो भाग होते हैं, एंडोस्केलेटन के दो भाग होते हैं। एंडोस्केलेटन दो चीजों से मिलकर बना है और वो दो चीजें क्या हैं, वो पहली चीज है आपकी बोन यानी कि आपकी अस्थि, बोन यानी कि आपकी अस्थि यानी कि आपकी हड्डी, और दूसरा है कार्टिलेज जिसको कहते हैं उपास्थि, जिसको क्या कहते हैं, जिसको कहते हैं उपास्थि, ठीक है। तो ये दो चीज़ों से मिलके आपका जो है वो एंडोस्केलेटन बना हुआ है। अब ये दो चीज़ें मैं आपको बहुत अच्छे से बताती हूँ। ये जो नॉर्मल आपको हड्डियाँ दिख रही हैं, ये जो नॉर्मल आपको क्या दिख रही है, बोन्स दिख रही हैं, ये नॉर्मल आपको बोन्स दिख रही हैं, है ना। ये नॉर्मल तो क्या है, ये तो आपकी बोन्स है, ये सारी आपकी बोन्स है। लेकिन हमारी बॉडी में कुछ सॉफ्ट बोन्स होती हैं, हमारी बॉडी में कुछ सॉफ्ट बोन्स होती हैं, हमारी बॉडी में क्या होते हैं, कुछ सॉफ्ट बोन्स होती हैं, मतलब वो बोन जैसे दिखाई देती हैं, बोन वाला ही, बोन वाला ही उनका स्ट्रक्चर होता है, लेकिन वो बोन जैसे बहुत हार्ड होती है, टूटती नहीं है, वो सॉफ्ट होती है, वो टूट जाती है। तो हमारी सॉफ्ट बोन से हमारी क्या बनी होती है, हमारे अंदर एक सॉफ्ट बोन का एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ। तो ट्रैकिया, ट्रैकिया, ट्रैकिया का मैं तुम्हें एग्जाम्पल देती हूँ। अब देखो, अपने यहाँ पे हाथ लगा के देखो, अपने यहाँ पे हाथ लगा के देखो गर्दन पे। अब ये गर्दन पे जो हाथ लगा के आप देख रहे हो, आपको पता है कि यहीं से साउंड आ रही है, मतलब ये हमारी क्या है, ये हमारी विंड पाइप है, ये हमारी विंड पाइप है जिससे हम सांस लेते हैं, ठीक है। सॉरी भी, ये हमारी विंड पाइप है जिससे हम सांस लेते हैं। तो जिससे हम सांस लेते हैं, आप इस पे हाथ लगा के देखोगे आपको ना इसमें छल्ले छल्ले टाइप कुछ फील होंगे। देखो इसका स्ट्रक्चर कैसा आपको फील होगा, इसको इसमें ना आपको ऐसे कुछ छल्ले करके फील होंगे। आपको ऐसा लग रहा होगा जैसे ये ना ऐसे बनी हुई है, जैसे ये ना ऐसे बनी हुई है, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, मतलब ये ढंग से इनमें ना रुको जरा बनाते हैं। ये देखो आपको ऐसा फील होगा कि ये कुछ ऐसी बनी हुई है, सी टाइप के छल्ले छल्ले बने हुए हैं। तो ये जो सी टाइप के छल्लों से आपकी ट्रैकिया बनी हुई है, ये क्या है? दैट इज सॉफ्ट बोन। और सॉफ्ट बोन हमारी बॉडी में क्या होता है? सॉफ्ट बोन हमारी बॉडी में होता है कार्टिलेज, यानी कि उपास्थि, यानी कि उपास्थि। क्लियर है भाई? आई होप आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखो अब यहाँ पे मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिखवाए हैं कि जो डॉक्टर होता है स्केलेटन का, हड्डियों का, तो हड्डियों के डॉक्टर को क्या कहते हैं? ऑस्टियोलॉजिस्ट कहते हैं। ठीक है, स्टडी ऑफ बोन्स, यानी कि जब हम हड्डियों की पढ़ाई करते हैं तो उसको क्या कहते हैं? उसको ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। टोटल बोन्स आपको पता ही है कि एक एडल्ट में टोटल बोन्स कितनी होती हैं, 206 होती हैं। और टोटल बोन्स इन बेबी, यानी कि जब एक बच्चा जन्म लेता है तो उसके शरीर में कितनी बोन्स होती हैं, तो उसके शरीर में होती हैं 300 प्लस बोन्स। मतलब आ, क्योंकि आपने देखा होगा कि जो छोटा सा बच्चा होता है, जब तक उसकी गर्दन नहीं जमती, जब तक उसकी गर्दन नहीं जमती तो वो ऐसे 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 उसकी गर्दन ना ऐसे हिलती रहती है, ऐसे वो ऐसे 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 करके झूलता रहता है। लेकिन धीरे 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 क्या होता है, उसकी ये वाली जो वर्टिब्रेट होती हैं, ये पीछे वाली, ये जो पीछे वाली वर्टिब्रेट होती हैं, ये आपकी अच्छे से वो हो जाती हैं, चिपक जाती हैं, और दो दो जो छोटी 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 हड्डियाँ होती हैं वो मिक्स होके एक बड़ी बड़ी हड्डी मतलब ऐसे प्रॉपर वर्टिब्रा की शेप में आ जाती हैं। और जब ये प्रॉपर वर्टिब्रा की शेप में आ जाती है तो बच्चे की गर्दन जो है वो जच जाती है, है ना। वैसे ही आपने देखा होगा कि जो छोटा बच्चा होता है वो बैठ नहीं पाता है, वो बैठ नहीं पाता है, लेकिन बाद में धीरे धीरे वो छोटा बच्चा बैठना शुरू कर देता है। क्यों? क्योंकि जो एब्डोमेन पार्ट में जो वर्टिब्रा है, जो हिप बोन्स हैं, वो उस टाइम पे क्लियर नहीं होती हैं उतनी ज़्यादा, और बाद में जो है वो क्या होता है, धीरे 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 वो हड्डियाँ अपना जुड़ती रहती हैं और अपना जो पर्टिकुलर उनकी फॉर्म होती है उस फॉर्म में आती रहती है। और ऐसे हड्डियाँ जब जुड़ती रहती हैं तो फाइनली जो एडल्ट होते हैं उनमें 300 से हड्डियाँ आपकी कितनी आ जाती हैं, 206 आ जाती हैं। तो ये कॉन्सेप्ट होता है। क्लियर है भाई? चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो Skeletal System के इंपॉर्टेंट कुछ और पॉइंट्स हैं आगे जो मैंने लिखवाए हुए हैं, ये तो मैंने आपको पीछे बता ही दिया है कि डॉक्टर जो है वो क्या होता है, ऑस्टियोलॉजिस्ट होता है, स्टडी ऑस्टियोलॉजी होती है, टोटल बोन्स इन एडल्ट होते हैं 2006 होती हैं, total bones in baby three thousand three hundred plus होती हैं। अब यहाँ पे मैंने एक चीज़, यहाँ पे एक दो पॉइंट मैंने एक बहुत अच्छे लिखवाए हैं जो आपको याद करने पड़ेंगे, जिनको आपको स्टार मार्क करना पड़ेगा। अब देखो पहला पॉइंट क्या है, बोन्स कनेक्ट विद मसल, तो टेंडन।
ये टेंडन क्या है? ये एक एलिमेंट है। ये टेंडन क्या है? ये एक एलिमेंट है जो किसका बना होता है? जो आपका कोलेजन और इलास्टिन प्रोटीन का बना होता है, जो कि आपको मसल्स को हड्डियों से चिपकने में मदद करता है। ध्यान से सुनो, हमारी ये क्या है? एक हड्डी है, हमारी ये एक हाथ की हड्डी है। अब ये हाथ की हड्डी है, लेकिन इसमें मसल भी तो चिपकी होगी ना, इसके आगे से, इसके पीछे से, इसके दाएं से, बाएं से, हर जगह से आपको पता है कि मसल्स चिपकी होती हैं। तो हड्डी से मसल को चिपकाने वाला, हड्डी से मसल को चिपकाने वाला, हड्डी से मसल को कनेक्ट करने वाला क्या होता है? टेंडन होता है। और टेंडन को हिंदी में क्या कहते हैं? टेंडन को हिंदी में कहते हैं कंडरा। टेंडन को हिंदी में क्या कहते हैं? टेंडन को हिंदी में कहते हैं कंडरा। समझ में आ रहा है? आई होप आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा भाई। तो टेंडन को हिंदी में क्या कहेंगे? टेंडन को हिंदी में कहेंगे आपका कंडरा बोलेंगे, कंडरा, ठीक है। अब दूसरा आपका इसका पार्ट कौन सा है? दूसरा आपका इसका पार्ट है bones connected with bones. Bones, एक minute, bones connect with bones, bones connect with bones. तो मतलब जैसे मान लिया हमारी ये एक हड्डी है और ये फिर हमारी दूसरी हड्डी है, तो एक हड्डी दूसरी हड्डी से जुड़ी हुई है। जैसे मान लिया हमारी ये फिंगर है, आपको पता ही है कि एक फिंगर में जो है वो दो जॉइंट है। यहाँ पे देखो बीच में एक फिंगर जो पूरी है उसमें दो जॉइंट है, तो यहाँ पे ये वाला जॉइंट इससे जुड़ा हुआ है, ये वाला जॉइंट इससे जुड़ा हुआ है। तो एक बोन जब दूसरी बोन से जुड़ती है तो उसके बीच में उनको कनेक्ट करने वाला कौन होता है? तो उनको कनेक्ट करने वाला होता है लिगामेंट। और लिगामेंट को हिंदी में क्या कहते हैं? लिगामेंट को हिंदी में कहते हैं स्नायु। लिगामेंट को हिंदी में क्या कहते हैं? स्नायु। और जो लिगामेंट है वो किसका बना होता है? तो ये भी आपका किसका बना होता है? इलास्टिन प्रोटीन का बना होता है। लिगामेंट में किसका बना होता है? इलास्टिन प्रोटीन का बना होता है। क्लियर है भाई? क्या मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया है? मैंने आपको कॉन्सेप्ट ये बताया है, एक बार फिर से रिपीट करती हूँ कि ये हमारी क्या है? ये हमारी है एक प्यारी सी हड्डी, ठीक है। तो ये जो प्यारी सी हड्डी है इसके साथ क्या जुड़ी हुई है? इसके साथ जुड़ी हुई है ये मसल। तो इसके साथ जो ये मसल जुड़ी हुई है तो ये किससे कनेक्ट है? ये आपकी कनेक्ट है किससे? ये आपकी कनेक्ट है कंडरा से, यानी कि टेंडन से, यानी कि टेंडन से। दूसरा आपकी ये जो हड्डी है ये एक और हड्डी से, नीचे से एक और हड्डी आई हुई है और उससे ये जुड़ी हुई है, ये हड्डी से एक और से जुड़ी हुई है। और ये किससे? यहाँ पे, तो यहाँ पे ये किससे जुड़ी हुई है? ये आपका क्या हो गया? ये आपका हो गया लिगामेंट। ये आपका क्या हो गया? ये आपका हो गया लिगामेंट। क्लियर है भाई? आई होप आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं।
ये देखो बोन, ये बोन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। ये हमारी देखो प्यारी सी हड्डी, ये हमारी क्यूट सी हड्डी, ठीक है। इसके बारे में बहुत सारे अच्छे अच्छे पॉइंट्स हैं जो कि हमें याद करने पड़ेंगे और जो कि हमारे पेपर में आते हैं। अब पहला देखो, बोन क्या है? बोन एक कनेक्टिव टिश्यू है। कनेक्टिव टिश्यू का मतलब है एक संयोजी ऊतक है। कनेक्टिव टिश्यू को हिंदी में क्या बोलेंगे कि बोन क्या है? बोन है एक संयोजी ऊतक। संयोजी ऊतक का मतलब ये है कि पूरी बॉडी को आपस में जोड़ने वाला टिश्यू, पूरी बॉडी को आपस में जोड़ने वाला टिश्यू। जिन बच्चों ने मुझसे सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ा है वहाँ पे मैंने आपको ब्लड के बारे में भी पढ़ाया था कि blood is a fluid connective tissue, हम ऐसा पढ़ते हैं। तो हम इसको ऐसा क्यों बोलते हैं कि क्योंकि जो ब्लड है वो भी क्या है, एक ऐसा टिश्यू है, जो एक ऐसा तरल टिश्यू है जो पूरी बॉडी को कनेक्ट करता है। तो उसी तरीके से आपकी जो बोन्स होते हैं वो भी पूरी बॉडी को कनेक्ट करते हैं। अब बोन के बारे में और क्या है कि बोन किस चीज़ का फॉर्मेशन करती है? बोन में बनता है आपका आरबीसी और डब्ल्यूबीसी बनता है। मेड अप विद मतलब बोन किस चीज़ की बनी होती है, तो कैल्शियम और फॉस्फोरस की आपकी हड्डियाँ बनी होती हैं। बोन सेल, जो बोन सेल होती हैं उनको क्या कहते हैं? ओस्टियोसाइट कहते हैं, क्योंकि वो जो सेल है वो किसकी बनी है? ओशिन प्रोटीन की बनी है। हमारी जो बोन्स हैं वो किसकी बनी है? ओसिन प्रोटीन की। हमारी बोन बनी है ओसिन प्रोटीन की, इसीलिए बोन की सेल को क्या कहते हैं? ओस्टियोसाइट कहते हैं। और ओस्टियोसाइट के ट्रीटमेंट करने वाले को ओस्टियोलॉजिस्ट कहते हैं। और जब ओस्टियोसाइट की स्टडी करते हैं तो उसको ओस्टियोलॉजी कहते हैं। क्लियर है भाई? तो ये सारी चीज़ें आप कनेक्ट करके याद करोगे। दूसरा है कार्टिलेज। कार्टिलेज मतलब जो मैंने यहाँ पे आपको वो ये ये वाली चीज़ जो मैंने आपको बताई थी कि यहाँ पे क्या होता है, हमारी सॉफ्ट बोन होती है, कुछ हमारी बॉडी में क्या होते हैं, सॉफ्ट बोन होते हैं, उनको क्या कहते हैं, कार्टिलेज कहते हैं। मतलब जो हमारा एंडोस्केलेटन है वो दो चीज़ों से मिलकर बना है, बोन और कार्टिलेज। तो ये दूसरे वाला आपका पॉइंट है जो अभी हम दूसरा पढ़ेंगे, तो दैट इज कार्टिलेज। कार्टिलेज को हिंदी में क्या कहते हैं, उपास्थि कहते हैं। ये भी क्या है, ये भी एक कनेक्टिव टिश्यू है, क्योंकि ये भी तो कनेक्ट कर रहा है ना, ये भी तो चीज़ों को कनेक्ट कर रहा है, ठीक है। फाउंड बिटवीन टू बोन्स, ये दो हड्डियों के बीच में पाया जाता है। Also known as soft bone, इसको सॉफ्ट बोन भी कहते हैं क्योंकि ये आराम से टूट जाता है। अब कार्टिलेज किसका बना होता है, तो cartilage made up with chondro chondrocyte. Cartilage made up with chondrocyte. जैसे आपकी हड्डी बनी होती थी ऑस्टियोसाइट से, वैसे ही ऑस्टियोसाइट से वैसे ही आपका कॉन्ड्राइन, आपका कार्टिलेज किससे बना है, कॉन्ड्रियोसाइट से बना है। अब कॉन्ड्रियोसाइट इसको क्यों कहते हैं, क्योंकि ये कॉन्ड्राइन प्रोटीन से बना है, कॉन्ड्राइन प्रोटीन से। यहाँ पे ई लगा लो, यहाँ पे ई लगा।
ठीक है। तो ये किससे बना है? ये बना है आपका कॉन्ड्राइन प्रोटीन से, इसीलिए इनको क्या कहते हैं? कॉन्ड्रियोसाइट्स कहते हैं। अब कार्टिलेज का स्ट्रक्चर कैसा होता है? तो कार्टिलेज का स्ट्रक्चर होता है मैट्रिक्स फॉर्म। मैट्रिक्स फॉर्म का मतलब क्या होता है? मैट्रिक्स फॉर्म का मतलब ये होता है कि मान लिया ये कार्टिलेज है तो इसमें ऐसे करके धुआंधार तरीके से आपकी क्या भरी हुई है, ये धुआंधार तरीके से आपकी इसमें सेल भरी हुई है। ये क्या है? ये आपकी धुआंधार तरीके से सेल इसमें भरी हुई है। तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं मैट्रिक्स फॉर्म। स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं? जिस स्ट्रक्चर में ये सेल इसमें भरी हुई है तो इस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं? मैट्रिक्स फॉर्म कहते हैं। तो क्या कहते हैं? Matrix structure, matrix, matrix structure. Clear है भाई? आगे बढ़ते हैं। अब ये देखो, ये हम 206 की 206 हड्डियां अपनी काउंट करेंगे। 206 की 206 हड्डियां हम काउंट करेंगे। अब उससे पहले हम अपनी हड्डियों का एक बार क्लासिफिकेशन देख लेते हैं, ठीक है। मैं आपको सारी हड्डियां आज क्लास में याद करा दूंगी, ये मेरा प्रॉमिस है भाई। तो ह्यूमन स्केलेटन में आपकी 206 हड्डियां होती हैं। अब 206 हड्डियों को जो है वो दो भागों में बांटा गया है, दो भागों में 206 हड्डियों को बांटा गया है। पहला भाग है एक्सियल स्केलेटन। पहला भाग क्या है? एक्सियल स्केलेटन। पहला भाग कौन सा है आपका? एक्सियल स्केलेटन, ठीक है। और दूसरा भाग आपका कौन सा है? दूसरा भाग आपका है अपेंडिकुलर स्केलेटन। दूसरा भाग आपका कौन सा है? Appendicular skeleton. तो जो एक्सियल स्केलेटन है इसको हिंदी में क्या कहते हैं? इसको हिंदी में कहते हैं अक्षीय कंकाल तंत्र। अक्षीय कंकाल तंत्र, अक्षीय कंकाल तंत्र। और जो अपेंडिकुलर है इसको क्या कहते हैं? उपबंधी कंकाल तंत्र, उपबंधी कंकाल तंत्र, उपबंधी कंकाल तंत्र, उपबंधी कंकाल तंत्र। क्लियर है भाई? तो ऐसे करके आपकी बोन्स का जो है वो क्लासिफिकेशन रहता है, ठीक है। एक्सियल स्केलेटन में हम तीन चीज़ों, तीन तरीके के अपनी हड्डियों को जो है वो ऐड ऑन करते हैं। मैं आपको यहाँ पे समझाना चाहूँगी कि जितना भी आपका ऊपर का भाग है, जितना भी आपका ऊपर का भाग है, मतलब ये स्कल वाला पार्ट, ये आपका वर्टिब्रा वाला पार्ट, ये आपका वर्टिब्रा वाला पार्ट और ये आपका चेस्ट वाला पार्ट, मतलब हाथ पैरों को और ये हिप बोन के ये नीचे वाले पार्ट को हटा दो आप, ठीक है। तो ये ऊपर ऊपर वाला जो आपका पार्ट है इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं एक्सियोस्केलेटन। अब एक्सियोस्केलेटन में ध्यान से देखो, एक्सियोस्केलेटन में आपकी कैसे कैसे करके क्लासिफिकेशन है। तो एक्सियोस्केलेटन में आपके हेड में कितनी बोन्स है? आपके हेड में है 29 बोन्स। एक्सियोस्केलेटन में आपके हेड में कितनी बोन्स है? 29 बोन्स। अब मैं आपको 29 पूरी काउंट करके दिखाऊंगी, आपको 29 पूरी काउंट करके दिखाऊंगी मैं। देखो सबसे पहले हमारी आठ है क्रेनियम में, ये देखो आठ कितनी है क्रेनियम में, फेशियल बोन। उसके बाद फेशियल बोन हमारा जिससे मुंह का सारा स्ट्रक्चर बना हुआ है वो हमारी कितनी है, फोर्टीन बोन्स है। तो ऐसे करके ये जो ऊपर वाला स्कल हो गया इसमें हमारी बाईस हड्डियां हो गई, ठीक है, बाईस हमारी ये हो गई। उसके बाद छह हड्डी हमारी कान की है और एक हड्डी हमारी वो है जो वर्टिब्रा को इससे जोड़ती है। तो हमारे पूरे सिर में कितनी हो गई, ट्वेंटी नाइन बोन्स हो गई, मतलब एक हमारी हायोड बोन इसमें ऐड हो गई। मैं आपका पीछे लिख के इसको दिखाती हूँ बहुत अच्छे से, ठीक है। इसमें हम कौन कौन सी हड्डियाँ ऐड करेंगे, ध्यान से देखो, इसमें हम कौन कौन सी हड्डियाँ ऐड करेंगे। तो देखो हेड बोन में हम क्या करेंगे, हेड बोन में ये कलर अच्छे से दिख नहीं रहा है, दूसरा रंग लेते हैं, ये अच्छे से दिखे, रुको एक सेकेंड, ये वाला लेते हैं। देखो हेड बोन में हमारी कितनी बोन्स है, हमारी ट्वेंटी नाइन बोन्स है। अब ट्वेंटी नाइन बोन में एट बोन्स हमारी कौन सी है, क्रेनियम बोन्स। क्रेनियम बोन का मतलब मैं आपको समझाती हूँ। क्रेनियम बोन का मतलब है कि जो हमारे यहाँ पे ये वाली बोन्स है, हमारे सिर के ऊपर वाली, इनको क्रेनियम बोन्स कहते हैं। हमारे सिर वाली जो ऊपर वाली बोन्स हैं इनको क्या कहते हैं, इनको कहते हैं क्रेनियम बोन्स। ये क्या करती हैं, ये हमारे जो माइंड होता है, हमारा जो माइंड होता है उसको सुरक्षा प्रदान करती हैं। तो माइंड के ऊपर ऊपर जो दिमाग के ऊपर ऊपर वाली जो ये वाले बोन होते हैं इनको कहते हैं क्रेनियम बोन्स। और ये संख्या में कितनी होती है, आठ होती है। इसके बाद दूसरी हमारी क्या है, दूसरी है हमारी फेशियल बोन्स। दूसरी हमारी क्या है, फेशियल बोन्स। तो फेशियल बोन्स हमारी काउंटिंग में कितनी है, ये देखो फेशियल बोन्स हमारी काउंटिंग में कितनी है, फोर्टीन। तो फेशियल बोन कितनी है हमारी काउंटिंग में, फोर्टीन। क्लियर है। इसके बाद छह बोन हमारी कौन सी है, ईयर की। छह बोन हमारी कौन सी है, ईयर की। और एक बोन हमारी कौन सी है जिसको हम नेक बोन भी कह सकते हैं, जिसको हम नेक बोन भी कह सकते हैं, या फिर जिसको हम हायोड बोन भी कह सकते हैं, जिसको हम हायोड बोन भी कह सकते हैं। तो क्लियर है भाई। तो चौदह आपकी ये हो गई और आठ आपकी हो गई, चौदह छः, ये छः आपकी कान की हो गई, ये बीस हो गई, और ये आठ अट्ठाईस और एक ये उनतीस, मतलब उनतीस आपकी किस चीज़ की बोन हो गई, उनतीस आपकी हेड बोन हो गई। उनतीस आपकी क्या हो गई, उनतीस आपकी हेड बोन हो गई। क्लियर है भाई। आई होप आपको बहुत बहुत अच्छे से क्लियर होगी ये चीज़। दूसरा अब हम पढ़ेंगे अपना चेस्ट बोन। चेस्ट बोन में हमारी रहती हैं ट्वेंटी फाइव बोन्स। चेस्ट बोन में हमारी कितनी बोन्स रहेंगी, चेस्ट बोन में हमारी रहेंगी twenty five bones, total twenty five bones. ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, मतलब मैं आपको सारी चीजें क्लियर करके समझाना चाहती हूँ।
आपको पता ही है कि हमारे शरीर में बारह जोड़े तो पसलियाँ होती हैं। बारह जोड़े कितनी होती है? पसलियाँ होती हैं। मतलब बारह जोड़ी, यानी कि ये जो राउंड राउंड वाली, ये जो राउंड राउंड वाली आपको फिगर दिख रही है, ये कितनी होती है? ये होती है बारह जोड़े, यानी कि चौबीस। तो चौबीस हड्डी तो आपकी रिब्स की हो गई, और एक आपको चौड़ी हड्डी दिख रही होगी जिससे ये सारी रिब्स जुड़ी हैं। देखो ये वाली चौड़ी हड्डी, तो ये वाली जो चौड़ी हड्डी है, इस चौड़ी हड्डी को क्या कहते हैं? इस चौड़ी हड्डी को कहते हैं स्टर्नम। इस चौड़ी हड्डी को क्या कहते हैं? स्टर्नम कहते हैं। तो ऐसे करके जो हमारी चेस्ट कैविटी है उसमें कितनी बोन्स हो गई? ट्वेंटी फाइव बोन्स हो गई, ट्वेंटी फाइव बोन्स हो गई। तो हमारी जो चेस्ट वाली बोन्स हैं वो कैसे कैसे हुई? एक तो आपकी क्या हुई? स्टर्नम हो गई, एक तो आपकी क्या हुई? स्टर्नम हो गई, स्टर्नम। और आपकी, आपकी ट्वेंटी फोर क्या हो गई? ट्वेंटी फोर आपकी हो गई रिब्स। ट्वेंटी फोर क्या हो गई आपकी रिब्स। तो टोटल आपकी कितनी हो गई? टोटल आपकी हो गई ट्वेंटी फाइव बोन्स। टोटल कितनी हो गई? ट्वेंटी फाइव बोन्स। अब हम चलते हैं हमारे वर्टिब्रल कॉलम पे। वर्टिब्रल कॉलम का मतलब क्या है? मतलब हमारी रीढ़ की हड्डी, मतलब कि हमारी रीढ़ की हड्डी में कितनी हड्डियां हैं, मतलब हमारी रीढ़ की हड्डी में कितनी हड्डियां हैं, इस पे हम आगे चलेंगे। तो आगे देखो, आगे देखो, ये वाली चीज, ये आपका क्या है? ये आपकी है चेस्ट वर्टि, चेस्ट कैविटी। ये आपकी कितनी है? ये आपकी क्या है? चेस्ट कैविटी। और चेस्ट कैविटी के अंदर टोटल बोन्स कितनी है? ट्वेंटी फाइव बोन्स है। ट्वेंटी फाइव में क्या है आपकी, ये जो आपको दिख रही है ऐसे ऐसे करके, ये जो दिख रही है ये आपकी क्या है? रिब्स है। और रिब्स संख्या में कितनी होती हैं? ट्वेंटी फोर होती हैं। उसके बाद ये आपको एक चौड़े वाली दिख रही होगी बीच में जिसपे सारी रिब्स जुड़ी होती हैं, इसको क्या कहते हैं? इसको स्टर्नम कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? स्टर्नम कहते हैं। क्लियर है भाई? ये आपका क्या है? ये आपकी चेस्ट कैविटी के बोन्स है। अब हम आ जाते हैं आपकी वर्टिब्रेट पे। अब हम किस पे आ जाते हैं? आपकी वर्टिब्रेट पे। अब हम आपके आ जाते हैं वर्टिब्रेट पे। वर्टिब्रेट यानी कि आपकी रीढ़ की हड्डी पे आ जाते हैं। ये है आपकी रीढ़ की हड्डी। ये क्या है? आपकी रीढ़ की हड्डी। और आपकी रीढ़ की हड्डी में टोटल बोन्स कितनी है? ट्वेंटी सिक्स बोन्स है। टोटल कितनी है? ट्वेंटी सिक्स बोन्स है। ट्वेंटी सिक्स कैसे हैं? सबसे पहले हमारी जो बिल्कुल यहाँ से शुरू होती है, बिल्कुल हेड, मतलब हमारा जो सिर, हमारा जो स्कल जहाँ पे ख़त्म होता है वहाँ से जो बिल्कुल शुरू होती है वो हड्डी आपकी होती है सर्विकल। ये देखो यहाँ से लेके और ये यहाँ तक आपको दिख रहा होगा बहुत अलग से, मतलब बहुत क्लियरली ये सब विजिबल है। ये रेड कलर की आपको दिख रही है सर्विकल बोन, ये आपकी होती है सात। इसके बाद आपकी जहाँ से रिब्स शुरू होती हैं वहां से शुरू हो जाते हैं थोरेसिक वर्टिब्रा। तो थोरेसिक वर्टिब्रा यहाँ से शुरू होके जहाँ पे आपकी रिब्स खत्म होती है वहां तक आपकी थोरेसिक वर्टिब्रा है। और थोरेसिक वर्टिब्रा संख्या में कितनी है? बारह। संख्या में कितनी है? बारह है आपकी। तो ये सात और ये बारह, ये बारह और सात कितनी होगी आपकी? ये हो गई आपकी उन्नीस, उन्नीस हो गई, ठीक है। इसके बाद आपकी।
रिब्स जहाँ खत्म होती है और जहाँ पे आपकी हिप बोन शुरू होती है वहां से लेकर वहां तक ये आपकी इस बीच में आपकी होती है लंबर वर्टिब्रा। और लंबर वर्टिब्रा संख्या में कितनी है? पांच। तो टोटल हमारी कितनी होगी? टोटल हमारी होगी ट्वेंटी फोर। टोटल हमारी कितनी होगी? ट्वेंटी फोर हो गई, ट्वेंटी फोर। अब देखो आपकी एक ये यहाँ पे है सैक्रम, ये देखो ग्रीन कलर की आपको सैक्रम दिख रही होगी, एक सैक्रम है आपकी, ये फाइव है लेकिन ये फ्यूज्ड है। मैं आपको अभी इस, इसका मतलब मैं आपको अभी बहुत अच्छे से समझाऊंगी। ये पांच लिखा हुआ है बट ये पांच क्या है आपकी, ये पांच आपकी फ्यूज्ड बोन्स है। फ्यूज्ड बोन का मतलब मैं आपको बहुत अच्छे से अभी क्लियर कर दूंगी कि फ्यूज्ड बोन का मतलब यहाँ पे क्या है, ठीक है। और नीचे आपको ये दिख रही होगी पर्पल कलर की, इसको मैं मिटाती हूँ आपको दिखेगी। ये आपकी कैसी है? ये आपकी ग्रीन कलर की है। ग्रीन कलर की क्या है आपकी? सैक्रम है, जिसमें फाइव फ्यूज लिखा हुआ है। फाइव फ्यूज का मतलब है कि ये एक ही हड्डी है लेकिन ये पांच भागों में फ्यूज्ड है, मतलब टूटी हुई है, ठीक है। और यहाँ पे आपकी ये क्या है, पर्पल कलर की आपको दिख रही होगी, बहुत ध्यान से अगर आप देखोगे तो इसमें हम रंग भर देते हैं, रुको, हाँ ये देखो क्लियर, ये देखो, ये आपको जो दिख रही होगी ना, ये पर्पल कलर, ये पर्पल कलर आपकी क्या है, ये पर्पल कलर है आपकी कोक्स। ये पर्पल कलर क्या है आपकी कोक्स है, बिल्कुल एंड वाली एक हड्डी होती है। मैं आपको इसको डायग्राम में भी दिखाती हूँ। ये यहाँ पे है, ये आपकी क्या है, ये आपकी क्या है, लंबर वर्टिब्रा है, सॉरी ये आपकी क्या है, ये वाली है, अरे कहाँ चला गया, ये आपकी है सैक्रम, और ये नीचे वाली जो आपकी है ये वाली, ये वाली मैं पर्पल कह रही थी, ये बिल्कुल एंड वाली एक हड्डी होती है, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं आपकी कोक्स, ठीक है। तो ये कितनी हो गई आपकी चौबीस, और ये हाफ हाफ मान के, मतलब जैसे हम करते हैं इसका आधा पार्ट इधर होता है, आधा पार्ट इधर होता है, तो टोटल करके आपकी ये ट्वेंटी सिक्स हो जाती है। एक ही हड्डी है ये, ये एक ही हड्डी है, टूट के पांच भागों में होती है, इसलिए फ्यूज्ड फाइव लिखा हुआ है। ये भी एक ही होती है वैसे तो, ठीक है, लेकिन टूट के लिखा हुआ है इसलिए। तो यहाँ पे आपकी टोटल कितनी हो जाती है, यहाँ पे आपकी टोटल ट्वेंटी सिक्स हो जाती हैं। तो टोटल ट्वेंटी सिक्स आपकी किसकी है, वर्टिब्रेल की है, वर्टिब्रेट। स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक हो गई, कोई बात नहीं, आप लोग ठीक कर लेना। मैं इसको दोबारा एक बार लिख देती हूँ, वर्टिब्रेट, ठीक है, मतलब कि आपकी रीढ़ की हड्डी, रीढ़ की हड्डी। तो आपकी रीढ़ की हड्डी जो है इसमें आपके कौन कौन सी बोन्स हैं एक बार फिर से देख लेते हैं। सबसे पहले आपकी सर्विकल है, फिर थोरेसिक है, फिर लंबर है, ठीक है।
क्या कौन कौन सी है? एक आपकी सर्विकल है, फिर आपकी थोरेसिक है, थोरेसिक, और फिर आपकी है लंबर, लंबर, और फिर आपकी कौन सी है सैक्रम, सैक्रम, और फिर आपकी कौन सी है कॉक्स, कॉक्स, कॉक्स एक होती है, सैक्रम एक होती है, सर्विकल सात होती है, थोरेसिक बारह होती है, लंबर पाँच होती है। क्लियर है? तो ऐसे करके आपकी टोटल कितनी होती है? ट्वेंटी सिक्स बोन्स होती हैं। तो आज हमने आपकी कितनी पढ़ ली है? आज हमने आपकी पढ़ ली है एटी बोन्स। आज हमने आपकी कितनी पढ़ ली है? एटी बोन्स आपकी आप आज हमने पढ़ ली हैं। और बाकी आपकी कितनी बन गई, बच गई आपकी वन ट्वेंटी सिक्स बोन्स बच गई, जिन, जिसको अपेंडिकुलर स्केलेटन कहते हैं, जिसमें चार कंधे की होती हैं। फिर आपकी हैंड्स की होती हैं सिक्सटी, सिक्सटी मतलब ईच हैंड थर्टी थर्टी, तीस हड्डी इस हाथ में होती है, तीस हड्डी इस हाथ में होती है। वैसे ही करके लेग्स की आपकी लिम्स की होती है कि आपकी थर्टी एक लेग में होती है, थर्टी दूसरे वाले लेग में होती है, और आपकी हिप बोन्स होती हैं, ठीक है, इलियम जिनको कहते हैं, बड़ी बड़ी होती हैं, दो ही हड्डियाँ होती हैं, तो दो आपकी हिप बोन होती हैं, जो कि आपकी टोटल कितनी है, वन ट्वेंटी सिक्स बोन है। तो इस यहाँ से हम आपका कल वाली क्लास में कंटिन्यू करेंगे, ठीक है भाई। तो आज के लिए इतना ही, और थैंक यू सो मच। और कल की क्लास और देख लेना, आपको दो सौ छह की दो सौ छह हड्डियाँ बहुत अच्छे से याद हो जाएंगी। कल हम क्या करेंगे, कल हम हमारा थोड़ा सा ये पार्ट रह गया, बस एक आपका अपेंडिकुलर स्केलेटन वाला, इसको करके और देन हम इसके आपके क्वेश्चंस करेंगे, इस चैप्टर के सारे क्वेश्चंस का, को कल निपटा देंगे, ठीक है भाई। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, थैंक यू सो मच, ठीक है भाई। और सारे बच्चे जितने भी नए जुड़े हैं वो लास्ट, अ, प्रीवियस अपनी क्लासेस देख लेना, ठीक है, बहुत अच्छे से। और हम ऐसे ही पढ़ते रहेंगे बहुत अच्छे से। और कंटेंट बहुत, मतलब मैं आपको बहुत कंसाइज करके कंटेंट दे रही हूँ, तो प्लीज़ करके आप कंटेंट पे फोकस करें। और पीवाईक्यू तो हम साथ में कर ही रहे हैं, तो इन दोनों चीज़ों का कॉम्बो जब किसी बच्चे को मिल जाता है तो उसकी प्रिपरेशन में कोई भी कमी नहीं रहती है, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, थैंक यू।